ब्लॉक Elements स्टार्ट करने से पहले, ब्लॉक Elements को स्टार्ट करने से पहले सबसे पहले हमें आना चाहिए कि periodic table में क्या क्या है, ठीक है। Periodic table क्या होता है, periodic table किसने दिया, ठीक है, ये सब बारे में हमें पहले पता होना चाहिए। इसीलिए हम जो हमारे ब्लॉक Elements हैं उनको हम पढ़ सकते हैं। हमारे कितने टाइप के ब्लॉक Elements हैं? हमारे फोर टाइप के ब्लॉक Elements हैं। एस ब्लॉक है, डी ब्लॉक है, एफ ब्लॉक है एंड पी ब्लॉक Elements हैं, ठीक है। सबसे पहले आपको पता होना चाहिए पीरियड्स क्या होते हैं। Periods, the horizontal row in the periodic table. इसके लिए आपको periodic table का आपके पास होना चाहिए चार्ट, ठीक है। Periodic table का चार्ट होना चाहिए आपके पास, जिससे आप उसको दिखा सको, आप वहाँ से पढ़ सको, ठीक है। पीरियड्स क्या होता है? हॉरिजॉन्टल रो होती है, इस तरीके से हॉरिजॉन्टल रो होती है, ठीक है। उसको क्या बोलेंगे हम? जो इस तरीके से होंगे वो हमारे हॉरिजॉन्टल रोज होंगी, किसमें? Periodic table में। सो, हम उनको क्या बोलेंगे? पीरियड्स। और हमारे सेवन पीरियड्स होते हैं, टोटल सेवन पीरियड्स, ठीक है। ये हमारा हुआ पीरियड क्या होता है, ठीक है। सेकंड हमारा है periodic table. Periodic table में वो टेबल जहाँ पे केमिकल Elements होते हैं वो अरेंज करते हैं in the order of atomic number. Atomic number में ये क्या करेंगे? अरेंज करेंगे, यूजली इन रोज, रोज में भी होंगे, ठीक है। और ये इसमें केमिकल प्रॉपर्टीज भी अपीयर करेंगी कहाँ पे? वर्टिकल कॉलम्स में। उसको हम बोलेंगे periodic table. Mendeleev periodic table आपने सुना होगा, किसने दिया ये? मेंडलीव periodic table, मेंडलीव ने दिया हुआ है ये, ठीक है। और इसमें 18 वर्टिकल कॉलम्स होते हैं। जब कॉलम्स की बात करेंगे तो इस तरीके से हमारे कॉलम्स होंगे और वो टोटल कितने होंगे? 18 होंगे, ठीक है। It is called as groups, और उनको हम क्या बोलेंगे? ग्रुप्स बोलेंगे। और वन से लेके 18 तक आपके क्या होंगे? कॉलम्स होंगे, वन से 18 तक, इस तरीके से। Elements of group, element of जो ग्रुप के Elements हैं वन, टू और थर्टीन टू सेवनटीन से जो हमारे ग्रुप होंगे, ठीक है, उनमें आउटर मोस्ट शेल होगी और जो उनमें आउटर मोस्ट शेल होगी वो इनकम्प्लीट होगी, टोटली इनकम्प्लीट। और जो इनकी इनर शेल होंगी वो क्या होंगी? कंप्लीटेड होंगी, और इनको हम बोलेंगे normal Elements. Inert gases are placed in group 18। 18 group में क्या होगा? इनर्ट गैसेस जो हैं वो वहाँ पे प्रोड्यूस करेंगी, प्लेस करेंगी, ठीक है। और इनकी जो शेल्स हैं वो क्या होंगी? टोटली कंप्लीट होंगी। There are seven horizontal rows are called as period. जो इस तरीके से होंगी उनको हम बोलेंगे पीरियड्स। ओके, नाउ हमारे, हमें जब हमें पीरियोडिक टेबल का पता चल जाएगा, क्लियर हो जाएगा, तो उसके बाद हम स्टार्ट करेंगे हमारा एस ब्लॉक Elements, ठीक है। हमारे टोटल टाइप के कितने होते हैं, टाइप्स ऑफ Elements कितने हैं हमारे ब्लॉक Elements, ठीक है। ब्लॉक Elements कितने हैं हमारे? S block, D block, P block and F block ठीक है? नेक्स्ट वीडियो में आपको मैं periodic टेबल लेके फिर आपको समझा दूँगी, ठीक है? जो हमारा एस ब्लॉक एलिमेंट है, वो इस तरीके से होगा और वो ग्रुप बनाएगा group first and group second ठीक है? हमारा डी ब्लॉक जो होगा वो इस तरीके से होगा, ठीक है? और हमारा पी ब्लॉक इस तरीके से होगा, इधर सिक्स हमारे ग्रुप्स होंगे और एफ ब्लॉक होगा हमारा, ठीक है? ये सब मैं आपको जब हमारे पास periodic टेबल होगा उससे मैं आपको समझा दूँगी। सो, सबसे पहले हम स्टार्ट करेंगे एस ब्लॉक Elements, ठीक है? वन बाय वन हम सभी की वीडियो बनाएँगे और हम आपको क्लियर करेंगे, ठीक है? एस ब्लॉक Elements में क्या होगा, have valence. Valence का क्या मतलब होता है कि सबसे लास्ट में, सबसे एंड में, ठीक है, आउटर मोस्ट जहाँ पे इलेक्ट्रॉन फिल करेंगे आउटर मोस्ट लेयर में, तो उसको हम क्या बोलेंगे, एस ऑर्बिट या एस ब्लॉक Elements बोलेंगे उनको, ठीक है। यहाँ पे क्या होगा, मैक्सिमम टू इलेक्ट्रॉन जो है वो फिल करेंगे। जैसे कि हमारा ये ब्लॉक है, यहाँ पे एक एक इलेक्ट्रॉन है और यहाँ पे दो इलेक्ट्रॉन है, ठीक है। सिर्फ दो ही हमारे, एक होंगे या दो होंगे, इससे ज्यादा हमारे Elements नहीं होंगे किसमें, हमारे एस ब्लॉक में, ठीक है। There are two groups which is present in S block group, okay. ये इतना क्लियर हो गया। ये आपका केमिस्ट्री में आता है, आपकी इलेवेंथ केमिस्ट्री एंड ट्वेल्थ में भी आपको ये पूछे जाते हैं कि एस ब्लॉक Elements क्या होते हैं। सो, आपको पता चल गया एस ब्लॉक Elements क्या होते हैं एंड एस ब्लॉक Elements में कौन कौन से Elements आते हैं और उनके नंबर दिए हुए हैं। ग्रुप फर्स्ट, जैसे कि आपको इधर बताया था कि ग्रुप इसके दो होंगे, ठीक है, वैसे ही यहाँ पे आपको दिखाया है group first and group second. जो हमारा ग्रुप फर्स्ट होगा इसमें क्या क्या आएगा, हाइड्रोजन आएगा, हाइड्रोजन वन नंबर। लिथियम का एटॉमिक नंबर जो होगा वो थ्री होगा, जो सोडियम का होगा वो इलेवन होगा, जो पोटेशियम होगा वो नाइनटीन होगा, जो रुबेडियम का होगा वो थर्टी सेवन नंबर होगा, कौन सा एटॉमिक नंबर होगा। सीजियम का फिफ्टी फाइव एटॉमिक नंबर होगा हमारा, और हमारा फ्रेंसियम का एटी सेवन। एंड यहाँ तक हमारा क्या बन जाता है, ग्रुप वन बन जाता है, मतलब ये ये वाला ग्रुप जो है हमारा वो ये बन गया हमारा, ठीक है। एंड बात करेंगे हम ग्रुप सेकंड की, तो ग्रुप सेकंड में हमारे क्या क्या आते हैं, बेरिलियम, ये यहाँ पे आपको नाम दिए हुए हैं, आप यहाँ से क्लियर से देख सकते हो क्लियरली। बेरियम, बेरिलियम, इसका एटॉमिक नंबर होगा फोर, मैग्नीशियम का होगा ट्वेल्व, फिर कैल्शियम का होगा हमारा नंबर ट्वेंटी, फिर हमारा स्टोर्नियम, स्टोर्टिनम का होगा थर्टी एट, फिर बेरियम का होगा फिफ्टी सिक्स एंड रेडियम का होगा एटी एट, ओके। ये हमारा ग्रुप सेकंड वाला, ग्रुप सेकंड मीन्स ये वाला, ठीक है। तो आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में बता दूँगी इसके आगे अच्छे से periodic टेबल लेके वो पूरा क्लियर बता दूँगी। एक्चुअली अभी मेरे पास periodic टेबल था नहीं, तो इस वजह से लॉकडाउन की वजह से हम बाहर नहीं जा पा रहे थे, इस वजह से मेरे पास नहीं था। तो आपका ये कंप्लीट होता है कौन सा पीरियड्स क्या है, Periodic टेबल क्या है। सबसे पहले हम स्टार्ट करते हैं ब्लॉक Elements को स्टार्ट करने से पहले हमें पता होना चाहिए पीरियड्स क्या होते हैं, Periodic टेबल क्या होता है। उसके बाद हम स्टार्ट करते हैं एस ब्लॉक Elements. वैसे ही मैं आपको सीक्वेंस वाइज करवा रही हूँ, ये आपका इलेवेंथ की केमिस्ट्री का एक टॉपिक है एस ब्लॉक Elements, ठीक है। एंड ये ट्वेल्थ में भी आपका पूछा जाता है, तो आपको यहाँ से क्लियर हो गया ईजिली। प्लीज़ लाइक करो, शेयर करो, सब्सक्राइब करो मेरे चैनल को। Thank you, have a nice day, thank you friends.